Insurance industry में आजकल हर कोई मैनेजर ऑब्जेक्शन से परेशान है, राइट? वो बिजनेस कॉल पे जाता है या फिर किसी को रिक्रूट करने के लिए जाता है ना, सबसे पहले उसको जो मिलता है वो होता है ऑब्जेक्शन। अभी तो बात करना शुरू भी नहीं किया, उससे पहले ही कई बार मिल जाता है, सही है। लेकिन Insurance industry में हर मैनेजर को इसी पे ट्रेनिंग दी जाती है कि ऑब्जेक्शंस को हैंडल कैसे किया जाए, ऑब्जेक्शन को डील कैसे किया जाए। और यूट्यूब पे भी अगर आप देखो ना, इंटरनेट पे आप सर्च करो तो आपको ऐसे बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे जिनमें भी आपको यही सिखाया जाएगा कि ऑब्जेक्शंस को हैंडल कैसे किया जाता है या ऑब्जेक्शन के साथ डील कैसे किया जाता है। लेकिन बहुत कम ऐसे वीडियो बने हैं जिसमें आपको यह सिखाया जाता है कि ऑब्जेक्शन को अवॉइड कैसे किया जाता है, ऑब्जेक्शन को जड़ से खत्म कैसे किया जाता है। तो आज इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। मैं आपको ना चार ऐसे बेहतरीन हैक के बारे में बताने वाला हूं जिनका इस्तेमाल करने के बाद आप भी ऑब्जेक्शंस को जड़ से खत्म कर पाओगे। Interesting right? आइए देखते हैं इस वीडियो में। हाय, मेरा नाम है रवि और अगर आप पहली बार आए हो इस चैनल पे तो आपको बता दूं कि Agents Recruitment डॉट कॉम के इस यूट्यूब चैनल पे हम ऐसी ही कई सारी यूनिक और प्रोडक्टिव तरीकों के बारे में बात करते हैं जिससे आप आपके लोकल एरिया से भी बल्क में एजेंट्स को रिक्रूट करना सीख जाओ। सो, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि एजेंट्स को रिक्रूट करने के ऐसे ही कई सारे यूनिक और प्रोडक्टिव तरीकों के बारे में हम बात करते हैं इस चैनल पे। तो हम बात कर रहे थे ऐसे बेहतरीन चार हैक के बारे में जिनका इस्तेमाल करने के बाद आप भी आपके क्लाइंट के पास से जो ऑब्जेक्शंस मिलते हैं या फिर आपके प्रोस्पेक्टिव एजेंट के पास से जो ऑब्जेक्शंस मिलते हैं ना आपको, उनको जड़ से खत्म कर पाओगे। तो उसमें हमारा हैक नंबर वन है प्रेडिक्शन। जी हाँ, देखिए क्या होता है ना, जब भी मैनेजर सेल्स कॉल करना शुरू कर देता है या फिर recruitment कॉल करता है ना, तो धीरे धीरे जब उसको प्रैक्टिस होती है तो उसको पता चलने लग जाता है कि मैं क्लाइंट के साथ जब बात करना शुरू कर देता हूं तो ये जो ऑब्जेक्शन है ये टिपिकल ऑब्जेक्शंस हमेशा आते हैं, राइट। सो आपको क्या करना है पता है, इन्हीं ऑब्जेक्शंस के बारे में बात करना आपको ही शुरू कर देना है। जी हाँ, उससे ऑटोमेटिकली ऑब्जेक्शन अवॉइड हो जाता है। कैसे पता है, एक एग्जाम्पल देता हूं आपको। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप सेल्स कॉल पे बैठे हो, पॉलिसी बेचने के लिए बैठे हो, राइट, और आपको पता है कि हर बार क्लाइंट है ना, मेरा जो ये प्रोडक्ट है, मेरा जो ये पॉलिसी है ना, उसको किसी और कंपनी या किसी और पॉलिसी के साथ जरूर कंपेयर करता है। तो आपको इसको किस तरह से बोलना चाहिए पता है, उसको इस तरह से रखना चाहिए कि देखिए सर, ये जो पॉलिसी है ना इसके बारे में मैं तो आपको बताना चाहता हूं, लेकिन उससे पहले एक चीज आपको जरूर बताना चाहूंगा कि कई कस्टमर्स है ना मेरी ये गलती करते हैं कि इस पॉलिसी को उस पॉलिसी के साथ कंपेयर करना शुरू कर देते हैं और इसकी वजह से सही डिसीजन नहीं ले पाते। देखा आपने क्या किया, आपने उसको पहले से ही बता दिया कि अगर आप ये सोच रहे हो ना बॉस तो ये बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, तो मान लो अगर वो ये सोच भी रहा है ना तो अचानक से क्या सोचना शुरू कर देगा कि नहीं मुझे ये गलती नहीं करनी, right. So this is called prediction. जो भी आपको ऐसा लगता है ना कि क्लाइंट ये ऑब्जेक्शन जरूर देगा, उस ऑब्जेक्शन को आप इस तरह से अवॉइड कर सकते हो। तो ये था हमारा hack number one, that is prediction. और उसके बाद हम बात करते हैं हमारे हैक नंबर टू के बारे में, और वो है Replacement. जी हाँ, कॉल के दौरान मान लो आपको ऐसा लगता है कि कोई एक सवाल ऐसा है जिसका आपके पास जवाब नहीं है, और धीरे धीरे हमेशा कॉल है ना उसी सवाल पे जाता रहता है, राइट, और वहीं पे आप अटक जाते हो, करेक्ट। तो आप है ना कस्टमर के माइंड में लिटरली ये सवाल को रिप्लेस कर सकते हो। कैसे पता है? जैसे मान लो आपको पता है कि ये जो सवाल है ना, इस सवाल का मेरे पास जवाब नहीं है, तो आप पहले ही उस सवाल को बोल दो और कुछ इस तरह से बोलना है कि सर कई लोगों को यहां पर लगता है कि ये जो सवाल है ना ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन नहीं, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है ये। अगर इसको हमने सॉल्व नहीं किया ना तो जो हमारा ऑब्जेक्टिव है, जितना पैसा हमें बनाना है ना, उतना बना नहीं पाएंगे। तो आपने क्या किया, आपने सवाल को रिप्लेस कर दिया। या कई बार मैनेजर है ना इसको इस तरह से भी करते हैं कि सर आपको पता है ये जो पॉलिसी है ना मैंने कई कस्टमर्स को समझाई है, लेकिन जब मैं उनको समझाता हूं ना मैं हमेशा ये सोचता हूं कि क्या हम इस पॉलिसी में इस तरह से कर सकते हैं। अगर ऐसे करेंगे ना, सीरियसली बताऊं, बहुत अच्छा आपको बेनिफिट मिलेगा। मतलब क्या किया आपने, आपने खुद को ही सवाल पूछा और खुद ही जवाब दे दिया और कस्टमर उसमें मान भी गया। सो ये है हमारा हैक नंबर टू। अब इसके बाद हम बात करते हैं हमारे हैक नंबर थ्री के बारे में, और वो है बीइंग ब्रेव। जी हाँ, बहादुर बनो, हिम्मत रखो। <laughs> इसका मतलब क्या है पता है कि जो भी सवाल आपको ऐसे लगता है कि कॉल के दौरान बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है आपके लिए, जो भी ऑब्जेक्शंस आपको ऐसा लगता है कि इसका यार मेरे पास जवाब नहीं है, उन्हीं ऑब्जेक्शंस को अपने प्रेजेंटेशन में डाल दो। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आपको पता है कि लास्ट में है ना क्लाइंट बोलने ही वाला है कि यार सॉरी लेकिन you know product बहुत अच्छा है आपका, लेकिन सॉरी मेरे पास इतना पैसा नहीं है, राइट। तो उसको कितना इन्वेस्ट करना चाहिए, अमाउंट पे आने से पहले ही उसको क्या बताना है पता है, उसको ये बताना है कि अगर सर आपको है ना आपकी फैमिली को फाइनेंशियली प्रोटेक्ट करना है ना, तो आपको सिर्फ एक काम करना है, हर महीने अपनी फैमिली को एक बार मूवी और डिनर के लिए लेके जाना है, क्या ये कर सकते हो? तो वो ऑटोमेटिकली पूछेगा यार ये कैसे हो सकता है, ऐसे थोड़ी ना फैमिली प्रोटेक्ट होगी फाइनेंशियली। तो उसको बोलना है सर मैं बताता हूं हो जाएगी, लेकिन मुझे आपको पूछना है क्या ये आप कर सकते हो, हर महीने एक बार एक मूवी और एक डिनर के लिए अपनी फैमिली को लेके जा सकते हो? तो बोलेगा हाँ why not, अगर फाइनेंशियली प्रोटेक्ट होती है उससे तो मैं लेके जाऊंगा, खुशी खुशी लेके जाऊंगा। तो क्लाइंट को बोलना है बस सर उसमें जितना खर्चा होगा ना उतना ही खर्चा इसमें करना है, that's it. महीने में एक बार आपको तीन से पांच हजार का जो भी अमाउंट है ना वो साइड में रख देना है और इसमें इन्वेस्ट करना है, that's it. और सोच लो कि आप एक बार मूवी और डिनर के लिए जाके आए हो। आप समझ रहे हो आप कैसे हैंडल कर रहे हो उसको। नो मनी का है ना सवाल आएगा ही नहीं आपके सामने, सीधा इस ऑब्जेक्शन को ना अवॉइड कर दोगे आप। या फिर मान लो आप recruitment कॉल पे बैठे हो, राइट, और recruitment कॉल पे ना हमेशा ज्यादातर मैनेजर्स को यही you know objection मिलता है कि यार मेरे पास इतना टाइम नहीं है, राइट। और ज्यादातर मैनेजर्स इस ऑब्जेक्शन को है नो हैंडल नहीं कर पाते और इसकी वजह से अच्छे एजेंट्स अपनी टीम में रिक्रूट नहीं कर पाते। तो इसको आप अपने प्रेजेंटेशन में कैसे ऐड कर सकते हो, इसको कैसे अवॉइड कर सकते हो? एग्जाम्पल देता हूं। उसको पूछना है कि अगर आपको इतना पैसा हर महीने कमाना है तो आपको सिर्फ एक चीज करनी है, क्या आप हर रोज तीन से चार घंटा ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे you know जो वेब सीरीज आती है वो देख सकते हो, या फिर तीन से चार घंटा जो रील देखते रहते हैं ना वो कर सकते हो क्या? तो बोले यार कमाल है यार, क्यों मजाक कर रहे हो यार, you know O T T platform पे वेब सीरीज देखने से थोड़ी ना किसी को पैसा मिलता है आजकल। उसको बोलना है मिलेगा यार, लेकिन आप मुझे बताओ क्या उतना टाइम इन्वेस्ट कर सकते हो? मैं टाइम के बारे में बात कर रहा हूं, I am not talking about O T T platform और रील्स, मैं टाइम के बारे में बात कर रहा हूं, क्या उतना टाइम इन्वेस्ट कर सकते हो? तो बोलेगा हाँ why not, उतना टाइम तो कुछ भी करके निकाल लूंगा। तो उसको बोलना है बस तो फिर ओ टी टी प्लेटफॉर्म के लिए मत निकालो, इस बिजनेस के लिए निकाल लो। यस, फंस गया वो, क्योंकि उसने खुद ने बोल दिया कि वो टाइम निकाल सकता है। तो ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे वेब सीरीज देखने के लिए अगर तुम टाइम निकाल सकते हो ना, तो बॉस अपनी फैमिली की अच्छा पैसा कमाने के लिए इस बिजनेस के लिए तो आराम से तीन से चार घंटे आप पार्ट टाइम में अगर शुरू करना है आराम से निकाल सकते हो। लेकिन इन चीजों की ना थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, एकदम से नहीं आएगा, राइट। थोड़ा सा ब्रेव बनना पड़ेगा आपको, थोड़ा सा हिम्मत दिखानी पड़ेगी ऐसी डायलॉग्स मारने के लिए, राइट। <laughs> लेकिन इसका आप धीरे धीरे प्रैक्टिस करते जाओगे ना, आपको ही मजा आएगा। ऐसे ऑब्जेक्शन जो ना आपके सामने आएंगे ही नहीं। तो ये था हमारा हैक नंबर थ्री जिसका नाम है बीइंग ब्रेव। और उसके बाद हम बात करते हैं हमारे हैक नंबर फोर के बारे में, और वो है Mass Recruitment स्ट्रैटेजीज। जी हाँ, इन स्ट्रैटेजीज के बारे में मैंने कई मेरे वीडियोस में बताया हुआ है। और ये जो स्ट्रैटेजीज है ना, ये ऐसी स्ट्रैटेजीज होती है जिनको इंप्लीमेंट करने के बाद आपको कोई भी ऑब्जेक्शन मिलता ही नहीं है। जी हाँ, ये स्ट्रैटेजीज जीरो ऑब्जेक्शन स्ट्रैटेजीज होती है और इनकी मदद से आप अपने लोकल एरिया से भी बल्क में एजेंट्स को रिक्रूट कर सकते हो। इन स्ट्रैटेजीज को क्या आपको सीखना है, आपको जानना है कि ये स्ट्रैटेजीज कैसे इंप्लीमेंट की जाती है? आपको मैं दो रास्ते बताता हूं। पहला है फ्री वाला और दूसरा है पेड वाला। ठीक है, सबसे पहले हम बात करते हैं फ्री वाले तरीके के बारे में। देखिए, ये जो मेरा यूट्यूब चैनल है ना, ये आपके लिए यूट्यूब चैनल हो सकता है, लेकिन मैं इसको एक लाइब्रेरी की तरह देखता हूं। इस पे मैंने दो सौ से भी ज्यादा वीडियोस को अपलोड किया हुआ है, यानी दो सौ से भी ज्यादा अलग अलग आइडियाज है। मैं आपको जेन्युइनली रेकमेंड करता हूं कि जितने भी वीडियोस है ना इस चैनल पे देखना शुरू करो, जो भी आइडियाज मैंने आपके साथ शेयर किए ना उनको इंप्लीमेंट करना शुरू करो। आपको पता है कई सारे ऐसे मैनेजर्स हैं Insurance industry में जिनको मेरा यूट्यूब चैनल देख के ही बहुत अच्छा रिजल्ट मिल चुका है। तो ये है फ्री वाला तरीका। और पेड वाला तरीका क्या है? मेरे कई ऐसे कोर्सेज है जो मेरी वेबसाइट पे अवेलेबल है, उसमें सबसे बेहतरीन कोर्स जो है that is how to mass recruit agents. वो मैं इसलिए रेकमेंड करता हूं कि मान लो अगर आपको ये नहीं पता है कि मास रिक्रूटमेंट स्ट्रैटेजीज को किस तरह से इंप्लीमेंट किया जाता है, उसका प्रोसेस क्या है, अगर ये प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना है ना, तो आपको अपने आप को how to mass recruit agents इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में, इस ट्रेनिंग कोर्स में जरूर एनरोल करना चाहिए। ये कोर्स एक प्री रिकॉर्डेड वीडियो सीरीज है, यानी जैसे ही इसमें एनरोल हो गया ना, आप आपको आईडी पासवर्ड मिल जाएगा और लॉगिन आईडी पासवर्ड को इस्तेमाल करके आप ऑनलाइन ही कई सारे अच्छे वीडियोस देख पाओगे। और ये जो कोर्स है ना, इसमें एकदम आराम से स्टेप बाय स्टेप डिटेल में आप सीखोगे कि आपके लोकल एरिया से अगर आपको हाउसवाइफ्स को रिक्रूट करना है, आपको you know already जो L I C agents है, M D R T agents है, उनको अगर रिक्रूट करना है, बिजनेसमैन को रिक्रूट करना है, रिटायर्ड पीपल को रिक्रूट करना है, इन लोगों को अपनी टीम में बल्क में कैसे रिक्रूट कर सकते हो। अगर इस ट्रेनिंग कोर्स में आपको एनरोल करना है तो उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दे दिया है, उस पर क्लिक कीजिए और अपने आप को आज ही एनरोल कीजिए। तो I am sure ये चार जो हैक आज मैंने आपके साथ शेयर किए हैं ये आपको बहुत अच्छे लगे होंगे और इसको आप जरूर इस्तेमाल भी करोगे। लेकिन आप मुझे बताइए ना, आपके हिसाब से आपको ये जो चार हैक है उसमें सबसे तगड़ा, सबसे पावरफुल हैक कौन सा लगा? क्या वो पहला है प्रिडिक्शन, दूसरा Replacement, तीसरा बीइंग ब्रेव, या फिर चौथा मास रिक्रूटमेंट स्ट्रैटेजीज?
इसके बारे में मुझे ना नीचे कमेंट्स में प्लीज लिख के बताइएगा, क्योंकि मैं भी ये जानना चाहता हूं कि आपको कौन सा तरीका सबसे ज्यादा पसंद है। और Insurance industry में ऑब्जेक्शन के बाद सबसे बड़ा दूसरा जो प्रॉब्लम आता है ना मैनेजर को, वो आता है फॉलोअप्स का, राइट। तो अगर आपको फॉलोअप करने में भी परेशानी हो रही है ना, तो उससे रिलेटेड ऑलरेडी मैंने एक वीडियो क्रिएट किया हुआ है जिसका लिंक मैंने यहाँ पे आपके साथ शेयर कर दिया है। इसको आप क्लिक करके देखिएगा, फॉलोअप्स का टेंशन खत्म हो जाएगा। और उसके बाद अगर आपको अपनी टीम में बल्क में एजेंट्स को रिक्रूट करने के बेहतरीन तरीके सीखने हैं तो उसका भी एक वैसा ही वीडियो मैंने यहाँ पे लिंक कर दिया है, इसको भी आप जरूर देखिएगा। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर देना और चैनल के सपोर्ट के लिए उसको सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। And thank you so much for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में।